जंगल में पति को बंधक बनाकर पत्नी से किया सामूहिक बलात्कार। बामोर कला के ग्राम सुलार के जंगल में तीन युवकों ने किया दुस्साहसिक वारदात को अंजाम। जिले के बामोर कला थाना क्षेत्र में ग्राम सुलार के जंगल में बुधवार की दोपहर तीन अज्ञात बदमाशों ने पति को बंधक बनाकर उसके सामने ही उसकी पत्नी से सामूहिक बलात्कार कर दिया। आरोपियों ने इस घिनौनी वारदात को अंजाम देने से पहले पति पत्नी को जमकर पिटाई की। इस घटना में महिला का हाथ तक फ्रैक्चर हो गया। लकड़ी बीनने गए थे पति पत्नी। ग्राम बड़ी बामोर निवासी एक 45 वर्षीय ग्रामीण अपनी 42 वर्षीय पत्नी के साथ घाटी ऊपर क्षेत्र में स्थित सुलार के जंगल से दोपहर तीन बजे जब वे लकड़ियां लेकर वापस आ रहे थे, तभी जंगल में उन्हें तीन बाइक सवार युवक मिले। तीनों ने पति पत्नी को रोका और जंगल की ओर इशारा करते हुए कहा कि उधर और लकड़ियां पड़ी है, वहां से लकड़ियां बिन लो। पति पत्नी ने जब ये कहा कि उन्हें और लकड़ियां नहीं चाहिए तो तीनों ने उनकी लाठी और कुल्हाड़ी से मारपीट करनी शुरू कर दी। इसी दौरान एक बाइक वाला राहगीर वहां आ गया, जिसने जब मारपीट का कारण पूछा तो तीनों आरोपियों ने उसको डरा धमका कर वहां से भगा दिया। इस दौरान तीनों आरोपी पति की मारपीट करने लगे। मौका पाकर पीड़िता वहां से भागी तो दो आरोपी उसका पीछा करके उसे पकड़कर वापस ले आए। इसके बाद आरोपियों ने पति के हाथ पैर बांधकर उसे बंधक बना लिया और उसी के सामने पत्नी से सामूहिक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। पति पत्नी ने घर आकर पूरा घटनाक्रम परिजनों को बताया और मामले की शिकायत थाने में दर्ज कराई। विरोध किया तो तोड़ दिया हाथ। महिला ने जब आरोपियों द्वारा किए गए बलात्कार का विरोध किया तो आरोपियों ने उसके हाथ में कुल्हाड़ी से वार किया और जब इस पर भी उसका मन नहीं भरा तो तीनों ने कुल्हाड़ी के बेंटे से महिला का हाथ फ्रैक्चर कर दिया।